हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं Jharkhand Update. दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। और जैसा कि हर दिन हम लोग देखते हैं, इस Jharkhand current affairs में कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे current affairs से रिलेटेड, और वन लाइन इसके फॉर्म में कुछ प्रश्नों को रिवीजन करेंगे। बीच में एक अभ्यास का प्रश्न होगा जिसका जवाब आप कमेंट में कर सकते हैं, और सेशन के अंत में हम Jharkhand से रिलेटेड स्टैटिक GK के कुछ प्रश्नों को भी देखने वाले हैं इस सेशन में। दोस्तों इसका पीडीएफ मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा मेरे टेलीग्राम चैनल पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इसे ज्वाइन कर लीजिए, जहां आपको लगातार पीडीएफ मेरे वीडियो का मिलता रहेगा। तो आइए शुरुआत करते हैं इस सेशन को और देखते हैं पिछले वीडियो में पूछे गए अभ्यास प्रश्न को और जानते हैं उसके उत्तर को। पिछले वीडियो का प्रश्न था दोस्तों, क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी की धोनी एंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड के तहत पहली फिल्म एलएसजी यानी लेट्स गेट मैरिड किस भाषा में बनी फिल्म है? Option A Marathi, option B English, option C Nagpuri अथवा ऑप्शन डी तमिल। दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, जो फिल्म एलएसजी बना है यह तमिल भाषा में बनी फिल्म है जो धोनी एंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है और इस एंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया गया यह पहला फिल्म है। आइए इसके बारे में भी जान लेते हैं। आपको बता दें कि महेंद्र सिंह धोनी जो कि Jharkhand के रहने वाले हैं और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर रहे हैं, फिल्म इंडस्ट्री में अब उन्होंने कदम रख लिया है और यह उनकी पहली फिल्म है जो एलएसजी के नाम से जानी जा रही है। आपको बता दें कि उन्होंने एक प्रोडक्शन कंपनी खोला है जिसका नाम है धोनी एंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड और धोनी एंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड के तहत एलएसजी लेट्स गेट स्टार्टेड उनकी पहली फिल्म है जो तमिल भाषा में बनी है। इस फिल्म में प्रमुख किरदार हैं नादिया, हरीश कल्याण, इवाना और योगी बाबू। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं रमेश थली थमिलमानी और इसके प्रोड्यूसर खुद धोनी की पत्नी साक्षी धोनी है। आपको बता दें कि M S Dhoni international cricketer हैं और 90 टेस्ट और 350 वनडे इंटरनेशनल वो भारत के लिए खेल चुके हैं। दोस्तों चलिए अब देखते हैं Jharkhand से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट नए प्रश्नों को।
और आज का पहला प्रश्न है, एसी नेल्सन द्वारा कराए गए सर्वे सर्वे के अनुसार Jharkhand के किस शहर के लोगों का क्वालिटी ऑफ लाइफ प्रदेश में सबसे बेहतर है? Option A Dhanbad, option B Bokaro, option C Ranchi अथवा ऑप्शन डी जमशेदपुर। इसका सही उत्तर है option D Jamshedpur. AC Nelson ने जो सर्वे कराया है उसके अनुसार जमशेदपुर के लोगों का क्वालिटी ऑफ लाइफ Jharkhand में सबसे बेहतर है। आइए इसे हम लोग डिटेल में जानते हैं। इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी जमशेदपुर। आपको बता दें कि जमशेदपुर के लोगों का क्वालिटी ऑफ लाइफ देश में, Jharkhand में ही नहीं बल्कि देश में सबसे बेहतर बताया गया है। यह सर्वे कराया गया था एसी नेल्सन के द्वारा। एसी नेल्सन देश के छह टॉप शहरों में क्वालिटी ऑफ लाइफ से जुड़ी सर्वे कराया, जिसमें जमशेदपुर को 104.7 अंक दिए गए और जमशेदपुर इस मामले में अव्वल रहा है। सर्वे में जमशेदपुर के अलावा नवी मुंबई, नोएडा, चंडीगढ़, वडोदरा और इंदौर को भी इसमें शामिल किया गया था। आपको बता दें कि पिछले वर्ष जो सर्वे कराया गया था उसमें जमशेदपुर को एक सौ दशमलव सात अंक मिले थे, जिसमें इस वर्ष सुधार सुधार आया है। चलिए दोस्तों अब देखते हैं दूसरे नंबर प्रश्न को। और आज का दूसरा नंबर प्रश्न है, Jharkhand के डॉक्टर जयदीप सरकार को 23 सितंबर से 8 अक्टूबर 2023 तक संपन्न होने वाले किस खेल प्रतियोगिता में भारतीय वॉलीबॉल टीम के पुरुष वर्ग के मुख्य प्रशिक्षक की जिम्मेदारी सौंपी गई है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय खेल, option B Commonwealth, option C Olympic अथवा ऑप्शन डी एशियाई खेल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी एशियाई खेल। आपको बता दें कि एशियाई खेल का आयोजन 23 सितंबर से 8 अक्टूबर 2023 के दौरान चीन में होने जा रहा है। आइए इसके बारे में हम डिटेल में जानते हैं। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन डी एशियाई खेल। भारतीय वॉलीबॉल टीम पुरुष वर्ग के मुख्य प्रशिक्षक बनाए गए हैं डॉक्टर जयदीप सरकार, जो Jharkhand के बोकारो के निवासी हैं और वह एक इंटरनेशनल वॉलीबॉल प्रशिक्षक भी हैं और बोकारो में सेल यानी बोकारो स्टील लिमिटेड से भी उनका संबंध है। आपको बता दें कि 23 सितंबर से 8 अक्टूबर 2023 तक चीन के गुआंगझू में आयोजित होने वाला 19वें एशियाई खेलों में इंडियन वॉलीबॉल टीम, जो कि मेंस कैटेगरी का होगा, उसमें मुख्य प्रशिक्षक के तौर पर वे डॉक्टर जयदीप सरकार टीम के साथ रहेंगे। और यह पहला अवसर होगा जब Jharkhand सहित संपूर्ण पूर्वी भारत के किसी वॉलीबॉल कोच को एशियन गेम्स जैसे महत्वपूर्ण खेल प्रतियोगिता में मुख्य प्रशिक्षक यानी कोच बनाया गया है। वर्तमान में जयदीप सेल यानी बोकारो स्टील लिमिटेड में सीनियर वॉलीबॉल इंस्ट्रक्टर के रूप से में जुड़े हुए हैं।
तीसरा नंबर प्रश्न है दोस्तों, नीति आयोग द्वारा हाल ही में जारी रिपोर्ट राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 जारी किया गया है। रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand में कितनी फीसदी गरीबी में कमी दर्ज की गई है? ऑप्शन ए ग्यारह दशमलव दो नौ प्रतिशत, ऑप्शन बी तेरह दशमलव दो नौ प्रतिशत, ऑप्शन सी सोलह दशमलव दो नौ प्रतिशत अथवा ऑप्शन डी इक्कीस दशमलव दो नौ प्रतिशत। दोस्तों, नीति आयोग द्वारा जो ये जारी किया गया है रिपोर्ट, इसमें तेरह दशमलव दो नौ प्रतिशत की कमी दर्ज की गई है Jharkhand में गरीबी। आइए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। आपको बता दें कि नीति आयोग ने रिपोर्ट जारी की है जिसका नाम है राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक, एक प्रगति संबंधी समीक्षा 2023 के नाम से। इस रिपोर्ट के मुताबिक भारत में 2015-16 से 19-21 के बीच साढ़े तेरह करोड़ लोगों में गरीबी में कमी आई है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय एमपीआई यानी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर के तीन डायमेंशंस के अभाव को मेज़र करता है और 12 सतत विकास लक्ष्यों यानी एसडीजी से जुड़े इंडिकेटर्स को दर्शाया गया है, इसमें दर्शाया इसमें दर्शाया जाता है। आपको बता दें कि नीति आयोग के रिपोर्ट के अनुसार सरकार के स्वच्छता, पोषण, रसोई गैस, वित्तीय समावेशन, पेयजल, बिजली तक पहुंच में सुधार पर ध्यान देने से इन क्षेत्रों में काफ़ी प्रगति दर्ज की गई है। इसके अलावा आपको इस प्रश्न के जवाब में बता दें कि इससे संबंधित कुछ और डाटा है जो Jharkhand से रिलेटेड है, आपको वो भी बता देता हूँ। सबसे पहले जानते हैं भारत के संबंध में 2015 से 16 और 19 से 21 के बीच यानी पाँच वर्षों के बीच का ये डाटा है, जिसमें साढ़े तेरह करोड़ भारत में गरीबी से बाहर आने वाले लोगों की संख्या बताई गई है। वहीं Jharkhand की बात करें तो Jharkhand में इसमें बयालीस दशमलव एक जीरो यानी प्रतिशत गरीबी थी 2015-16 के दौरान, जो 19-21 में घटकर अट्ठाईस दशमलव दो एक प्रतिशत हो गई है। इस तरह इन पाँच वर्षों में तेरह दशमलव दो नौ प्रतिशत की कमी गरीबी में दर्ज की गई है Jharkhand में। वहीं Jharkhand की बात करें तो Jharkhand के जिलों में चतरा में सबसे ज़्यादा गरीबी में कमी दर्ज की गई है और यह प्रतिशत है तेईस दशमलव सात चार प्रतिशत। और सबसे कम गरीबी दर्ज की गई है, गरीबी में कमी दर्ज की गई है कोडरमा में चार दशमलव चार छः प्रतिशत, यानी सबसे ज़्यादा गरीबी में कमी आई है चतरा ज़िले में और सबसे कम कोडरमा ज़िले में।
प्रश्न दोस्तों चार है आज का, पूर्वी भारत का सबसे बड़ा open air butterfly park Jharkhand के किस पार्क में जनता के लिए जल्द ही खुल जाएगा यानी शुरू हो जाएगा? ऑप्शन ए ईचागढ़ पक्षी विहार जो कि सरायकेला खरसावां जिले में है। ऑप्शन बी उधवा पक्षी विहार जो साहेबगंज में है। ऑप्शन सी बिरसा चिड़ियाघर जो ओरमांझी रांची में है और option D Tata zoological park जो कि जमशेदपुर में है। इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी बिरसा चिड़ियाघर जो कि ओरमांझी रांची में है। वहाँ पे ओपन एयर बटरफ्लाई पार्क बनकर तैयार हो गया है और बहुत जल्द इसे शुरू कर दिया जाएगा यानी आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा। पूर्वी भारत का सबसे बड़ा ओपन एयर बटरफ्लाई पार्क जल्द ही भगवान बिरसा जैविक पार्क या भगवान बिरसा जैविक उद्यान में जनता के लिए खोल दिया जाएगा। आपको बता दें कि यह पार्क यानी भगवान बिरसा जैविक पार्क के परिसर में एक्वेरियम के ठीक सामने उन्नीस एकड़ ज़मीन पर इसे बनाया गया है। अगर इस पार्क यानी ओपन एयर बटरफ्लाई पार्क के स्थापना या बनाए जाने की बात करें तो इसका उद्देश्य है बटरफ्लाई प्रेमियों का मनोरंजन के साथ साथ शैक्षिक मूल्य प्रदान करना और आगंतुकों यानी विजिटर्स को पारिस्थितिकी में तितलियों के क्या महत्व है उससे संबंधित बताना और जागरूकता फैलाना। इसके अलावा आपको एक बात और ध्यान रखना चाहिए कि स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र यानी टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में जैव विविधता की बढ़ती आवश्यकताओं के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना और तितलियों के महत्व को बताना कि तितलियों की जैव विविधता में कितना महत्व है, ये इसका उद्देश्य है। इसके अलावा आपको बता दें कि अच्छी संख्या में तितलियों की मौजूदगी उत्तम प्राकृतिक वातावरण का सूचक भी होता है, यानी तितलियों की जितनी ज़्यादा संख्या वातावरण में होगी उसका वातावरण उतना उत्तम माना जाता है और तितलियाँ इस बात का इंडिकेटर होती है। इसके अलावा दोस्तों आइए अब, अब जान लेते हैं भगवान बिरसा मुंडा बायोलॉजिकल पार्क के बारे में। भगवान बिरसा बायोलॉजिकल पार्क, जिसे बिरसा चिड़ियाघर के नाम से भी जानते हैं, ओरमांझी के चकला गांव में स्थित है। इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ चौरानवे में 26 जनवरी को। यह गेतलसूद बांध के नज़दीक है और मुख्य पटना रांची राजमार्ग पर स्थित है, यानी एन एच तैंतीस पर स्थित है। भगवान बिरसा बायोलॉजिकल पार्क का जो टोटल एरिया है जिसमें वह बनाया गया है वह 104 हेक्टेयर में है। अद्वितीय विशेषताओं के कारण इसे देश के टॉप टेन जू में भी शामिल किया गया है। आपको बता दें कि पार्क में एक मछली घर यानी एक्वेरियम भी है जो देश के सबसे बड़े ताजे पानी का एक्वेरियम है। और 2009 में झारखंड चिड़ियाघर प्राधिकार प्राधिकरण यानी एक बनाया गया था अथॉरिटी, तेईस अक्टूबर 2009 को भगवान बिरसा मुंडा बायोलॉजिकल पार्क के बेहतर प्रबंधन के लिए इसे बनाया गया था, जिसका नाम दिया गया झारखंड चिड़ियाघर प्राधिकरण यानी झारखंड जू अथॉरिटी। और यह एक स्वतंत्र निकाय है जो झारखंड में स्थित बिरसा बायोलॉजिकल पार्क के प्रबंधन का कार्य देखता है स्वतंत्र स्वायत्त रूप से। इसके अलावा वर्तमान में उसके इसके निदेशक की बात करें तो जब्बार सिंह भगवान बिरसा बायोलॉजिकल पार्क के निदेशक यानी डायरेक्टर है। आइए देखते हैं अब पांचवें नंबर प्रश्न को। और आज का पांचवा नंबर प्रश्न है, झारखंड सरकार के नकल विरोधी कानून के तहत पेपर लीक्स करने का दोषी पाए जाने पर क्रमशः कितने वर्षों का कारावास तथा जुर्माना लगाकर दंडित किया जा सकता है? ऑप्शन ए दो वर्ष और एक करोड़ तक जुर्माना, ऑप्शन बी पाँच करोड़ और एक करोड़ रुपए तक की जुर्माना, ऑप्शन सी दस वर्ष और एक करोड़ रुपए तक की जुर्माना, अथवा ऑप्शन डी चौदह वर्ष और एक करोड़ रुपए तक की जुर्माना। इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी दस वर्ष और एक करोड़ रुपए तक के जुर्माना का प्रावधान किया जा रहा है इस नए नकल विरोधी कानून में। आइए इसके बारे में भी जान लेते हैं। आपको बता दें कि झारखंड सरकार प्रतियोगी परीक्षाओं में पेपर लीक्स की घटनाओं और नकल यानी कदाचार रोकने के उद्देश्य से नकल विरोधी कानून यानी एंटी कॉपिंग लॉ बना रही है। प्रस्ताव में पेपर लीक्स करने का दोषी पाए जाने पर दस वर्षों का कारावास और साथ ही एक करोड़ रुपए तक के जुर्माना लगाने यानी दंडित किया जाएगा। इसके तहत यानी जुर्माना लगाने की बात कही गई कही जा रही है। परीक्षाओं में नकल करने का दोषी पाए जाने पर संबंधित विद्यार्थी को तीन वर्ष तक के कारावास का भी प्रावधान इस नए एंटी कॉपिंग लॉ में किया जा रहा है। इसके अलावा आपको बता दें कि वर्तमान में जो झारखंड में इससे संबंधित लॉ है वह क्या है। इससे पहले आपको बता दें कि दोषी अगर छात्र पाए जाते हैं तो एक लाख तक अर्थदंड और अगले दो वर्षों तक परीक्षाओं में शामिल होना प्रतिबंधित करने का दंड इसके तहत दिया जाएगा। और वर्तमान में झारखंड में जो कॉपिंग एंटी ये जो नकल विरोधी कानून है उसे Jharkhand Jharkhand examination conduct rule 2001 कहते हैं, जो वर्तमान में अभी झारखंड में प्रभावी है। इसके तहत पेपर लीक और परीक्षाओं में नकल के लिए मामूली दंड का प्रावधान किया गया है। इस प्रावधान के तहत दोषी के लिए अधिकतम छः माह का कारावास और तीन हज़ार रुपये तक का जुर्माना है, जो काफ़ी कम है। और इसी को ध्यान में रखते हुए नया नकल विरोधी कानून झारखंड में बनाया जा रहा है।
दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं वन लाइनर्स के पावर फॉर्म में कुछ करेक्ट। पहला क्वेश्चन है, टाइगर सेंसस 2022 के अनुसार पीटीआर यानी पलामू टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या कितनी बताई गई है? टाइगर सेंसस 2022 जो कि हाल ही में जारी किया गया है, प्रधानमंत्री के द्वारा जारी किया गया, इसमें Jharkhand में पीटीआर में तीन बताई गई है बाघों की संख्या। Jharkhand का पहला बर्तन बैंक का उद्घाटन किस जिले में किया गया है? उत्तर है गुमला। गुमला में Jharkhand का पहला बर्तन बैंक बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि जो पर्यावरण में प्रदूषण फैल रहा है थर्मोकोल आदि के, थर्मोकोल या प्लास्टिक आदि के प्रयोग से, शादी ब्याह में जिसका प्रयोग सबसे ज़्यादा होता है, उसके लिए ही इस नए बर्तन बैंक का स्थापना किया गया है। आपको बता दें कि थर्मोकोल का जो प्रयोग किया जाता है उसके स्थान पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्टील के बर्तन का प्रयोग करें और प्रदूषण गुमला में कम हो सके, यही इसका उद्देश्य है। आपको बता दें कि एक रुपये, मात्र एक रुपये में चार बर्तन इसके तहत दिए जाएंगे, यानी एक रुपये में थाली, कटोरी, ग्लास और चम्मच का सेट दिया जाएगा। और अगला प्रश्न है, कोडरमा और गिरिडीह जिलों में अभ्रक के अवैध खनन पर आधारित film, documentary film the ugly side of beauty में क्या प्रदर्शित किया गया है? दोस्तों आपको बता दें इसमें माइका और ढीबरा चुनने वालों की व्यथा बताई गई है, यानी माइका और ढीबरा चुनने वालों की क्या स्थिति है, किस स्थिति में वो अपना जीवन जीते हैं, कैसे ढीबरा और माइका चुनते समय वो अपने आप को बुरे स्थिति में डाल देते हैं, खतरे में डाल देते हैं, उसे इस फिल्म में दिखाया गया है और इसके फिल्मकार हैं दीपक बारा। अगला प्रश्न है, दिनेश गोप किस माओवादी संगठन से जुड़ा है जिसकी गिरफ्तारी नेपाल में की गई? इसका उत्तर है the People's Liberation Front of India यानी पीएलएफआई से जुड़ा था दिनेश गोप, जिसकी गिरफ्तारी की गई है नेपाल से। Jharkhand सरकार ने पुरानी पेंशन योजना यानी ओपीएस को किस तिथि से राज्य में बहाल कर दिया है? इसका उत्तर है एक सितंबर 2022। आपको बता दें कि नेशनल पेंशन स्कीम के स्थान पर अब ओल्ड पेंशन स्कीम जो पहले से लागू था उसे फिर से Jharkhand सरकार ने शुरू कर दिया है। एक सितंबर 2022 से यह प्रभावी हो गया है और पूरे देश की बात करें तो पांच राज्यों में ओपीएस लागू कर दिया गया है एनपीएस के स्थान पर।
अब दोस्तों बारी है आज के अभ्यास प्रश्न की, और आज का अभ्यास प्रश्न है, देश में पहली बार कराए गए जलाशयों के सेंसस में रिजर्वायर के मामले में Jharkhand का स्थान पूरे देश में कितना है? ऑप्शन ए सातवां, ऑप्शन बी पाँचवां, ऑप्शन सी दूसरा अथवा ऑप्शन डी पहला। दोस्तों इंतजार है आपका उत्तर का, उम्मीद करता हूँ आप कमेंट कर जरूर इसका उत्तर पोस्ट करेंगे। तो आइए अब देखते हैं Jharkhand से रिलेटेड कुछ ट्रेडिशनल अफेयर्स के प्रश्नों को। और इसका पहला प्रश्न है, Jharkhand के Jharkhand की इकतीसवीं और बत्तीसवीं जनजाति के रूप में क्रमशः कंवर और कोल को किस वर्ष जनजाति के रूप में मान्यता प्रदान की गई? Option A 2001, option B 2003, option C 2005 अथवा ऑप्शन डी 2009। दोस्तों इकतीसवीं और बत्तीसवीं जनजाति के रूप में क्रमशः कंवर और कोल को 2003 में जनजाति के रूप में मान्यता प्रदान की गई है, यानी इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी। आइए अब इसे डिटेल में जानते हैं। आपको बता दें कि 8 जनवरी 2003 को कंवर को इकतीसवीं जबकि कोल को बत्तीसवीं जनजाति के रूप में मान्यता प्रदान की गई। और Jharkhand में कुल मान्य अनुसूचित जनजातियों की संख्या अब 32 हो गई है, यानी जनजाति 24 और इसमें आदिम जनजातियों की संख्या 8, कुल मिलाकर 32 जनजाति Jharkhand में हो गए हैं। आपको ये बता दें कि 32 जनजाति, जनजातियां जो Jharkhand में हैं वह संविधान के आर्टिकल यानी अनुच्छेद 342 के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा नोटिफाइड है। 24 जनजातियां प्रमुख जनजाति हैं और 8 आदिम जनजातियां इस श्रेणी में हैं। जनसंख्या की दृष्टि से बात करें तो 2011 जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या Jharkhand में जनजातियों की है छियासी लाख पैंतालीस हज़ार बयालीस, जो Jharkhand की कुल जनसंख्या का छब्बीस दशमलव दो जीरो जो दो जीरो प्रतिशत है। और इसमें सबसे ज़्यादा जनसंख्या संथालों की है और सबसे कम खोट की। वहीं आदिम जनजातियों की बात करें तो 2011 जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या आदिम जनजातियों की एक लाख बानवे हज़ार चार सौ पच्चीस है, जो कुल जनसंख्या का मात्र दशमलव सात दो प्रतिशत है। और आदिम जनजातियों में सबसे ज़्यादा जनजाति माल पहाड़ियाँ की है और आदिम जनजातियों में सबसे कम जनसंख्या बीरजिया की है। दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और वन लाइनर्स के फॉर्म में देखते हैं ट्रेडिशनल अफेयर्स के कुछ प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, कार्तिक के महीने काले चंद्रमा यानी कार्तिक अमावस्या के दौरान मनाया जाने वाला Jharkhand का सबसे प्रसिद्ध पर्व कौन सा है? इसका उत्तर है दोस्तों वंदना। वंदना कार्तिक अमावस्या के समय मनाया जाता है। कार्तिक अमावस्या के दौरान मनाया जाने वाला ये Jharkhand का प्रसिद्ध त्यौहार है। आपको बता दें कि यह त्यौहार पालतू जानवरों से संबंधित है और पशुओं के योगदान को इसमें दर्शाया जाता है और उसके जो योगदान है उससे संबंधित समर्पण गीत इस अवसर पर गाए जाते हैं। दूसरा प्रश्न है, पहला जनजातीय नेता जिसने अंग्रेजों के विरुद्ध हथियार उठाया था। इसका उत्तर है तिलका मांझी। आपको बता दें कि तिलका मांझी ने तिलका मांझी पहले जनजातीय नेता थे जो अंग्रेजों के विरुद्ध इन्होंने हथियार उठाया था अपनी रक्षा के लिए। इन्होंने जो आंदोलन शुरू किया था वो आंदोलन शुरू किया था बिरसा आंदोलन, ए, तिलका आंदोलन, जो सत्रह सौ तिरासी से पचासी के बीच चला था। आपको बता दें कि यह संथाल परगना क्षेत्र में मुख्य तौर मुख्य रूप से भागलपुर क्षेत्र में चलाया गया था, यानी केंद्र बिंदु इसका भागलपुर था। और स्वतंत्रता सेनानियों में सबसे पहले शहीद होने वालों में भी इन्हीं का नाम आता है और आदि विद्रोही के रूप में भी ये जाने जाते हैं तिलका मांझी। अगला प्रश्न है, कॉम्बकट चित्रकला किस जनजाति में प्रसिद्ध है? इसका उत्तर है संथाल। आपको बता दें कि कॉम्बकट एक चित्रकला है Jharkhand का, जो प्रसिद्ध चित्रकला है और संथालों संथालों में काफ़ी प्रसिद्ध है। आपको बता दें कि यह एक यह एक ऐसा चित्रकला है जिसमें विभिन्न प्रकार के बर्तनों के चित्र बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, लांस नायक अल्बर्ट एक्का की मृत्यु किस युद्ध में लड़ते समय हो गई थी? इसका उत्तर है भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर में। इसके बाद इन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। आपको बता दें कि तीन दिसंबर को तीन दिसंबर उन्नीस उन्नीस सौ इकहत्तर को भारत पाक का जो युद्ध हुआ था उस दौरान ये वीरगति को प्राप्त हो गए थे। आपको बता दें कि अब तक कुल 21 लोगों को प्रदान किया गया है परमवीर चक्र और इनका नंबर था बारहवां, यानी अल्बर्ट एक्का बारहवें ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था और अंतिम बार जिन्हें परमवीर चक्र दिया गया था वो उन्नीस सौ निन्यानवे में दिया गया था। आइए दोस्तों अब देखते हैं अगले प्रश्न को। और अगला प्रश्न है, Jharkhand में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन है? इसका उत्तर है लोहरदगा। Jharkhand में सबसे कम जनसंख्या लोहरदगा में है और सबसे ज़्यादा जनसंख्या की बात करें तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या है रांची में। आइए इसे आपको सबसे कम जनसंख्या के मामले में देखते हैं, क्या जान सकते हैं हम लोग इस मैप के माध्यम से। दोस्तों आपको बता दें कि सबसे कम जनसंख्या लोहरदगा में है, यानी लोहरदगा ये वाला क्षेत्र है और ये दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा ये पूरा क्षेत्र ये दक्षिण छोटा नागपुर का क्षेत्र है और इसमें लोहरदगा में सबसे कम जनसंख्या, इसके अलावा खूंटी में उसके बाद जो सेकंड सबसे कम जनसंख्या है और सिमडेगा, यानी नीचे से देखें तो सबसे कम जनसंख्या का जो सीरीज़ बनेगा वो बनेगा लोहरदगा, फिर खूंटी और फिर सिमडेगा, और इसके बाद स्थान आता है कोडरमा का। और वहीं रांची की बात करें तो रांची में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, यानी पूरे छोटा नागपुर क्षेत्र में चार ऐसे ज़िले हैं जिसे जनसंख्या के मामले में याद रखना है। और ये याद रखना है कि रांची चूँकि दक्षिणी छोटा नागपुर का ही एक ज़िला है जिसमें सबसे ज़्यादा जनसंख्या है, और दक्षिण छोटा नागपुर का ही ये तीन ज़िले हैं, यानी क्रमशः लोहरदगा, खूंटी और सिमडेगा, जिसमें सबसे कम जनसंख्या है। और ये था दोस्तों आज का सेशन, उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक जुड़े रहिए Jharkhand Update के साथ। धन्यवाद।